हला फ्रैंड्स कैसे हैं आशा करता हूँ कि आप सारे सेशंगस एक-एक करके देखते चले जा रहे हैं और हमसे जुरते चले जा रहे हैं आप जब भी अगला सेशन देखें तो समसे को देखने प्यख्णे वाले शब्दों के चर्चा कि अर्थाब लव ऎर हेट की बाद कि घ्रणा वाले सब किसे निकले और प्रियम वाले सब किसे निकले तो हमने क चर्चा की मिजाइन्थ्रॉप और फिलाइन्थ्रॉपिस्ट के मिजाइन्थ्रॉप जो मानव मात से मनुसिता से घिर्णा करता है और फिलाइन्थ्रॉप जो मानवता से प्यार करता है फिलाइन्थ्रॉपिस्ट जो दुनिया के लिए अपना जीवन ने उचार करते हैं महम्मद, एशा गाधी गौतम बुध चंशीखराजाद इस हमाई तमाम राष्ट्री नायक जो हम अच्छा जीवन जीएं बहतर जीवन जीएं इसके लिए खुदी राम, भागत जिनका भी नाम लेजिए इसके लिए खुदी जीएं अगले वर्ड की तरफ चले तो जो नेक्स्ट वर्ड है वो है मिसाजिनिस्ट मिजैन के रूट पर आधारित अगला सब्द है मिसाजिनिस्ट आप समझ जाएं इस्ट लगा हुआ है वह जो चर्चा लगातार हो रही है तोड़ दीजिए सभी ग्रीक रूट के सब्द है सब में ग्रीक भाशाद चिपी हुई है देखिएगा पहला सब्द है मैंने कहा था कि मिसो या मिजै दीखे समझ जाएं कि मिजैन है मिजैन जिसका मतलब है टू हेट घिना करना इसमें दूसरा जो शब्द है वो है g,y,ne गायने means उमन इस्त्री और टिस्द जो सब्ध है इस्ट मतलब वह जो ही और ही हुँ अब यहां शी तो नहीं आएगा इस्त्री से घिना के बात ओरिए ही हुँ वह जो घिना करता है किस से? स्त्री से उमन से उसे क्या कहेंगे misogynist misogynist ठीक है अब देखिए तो misan और गाइनी घिना और इस्त्री तो फिर इस सब्द का अर्थ क्या हुआ who hates women जो इस्त्रियों से घिना करता है उसे हम misogynist कहते है clear है आसानी से अब भई इलो कौन है इनकी जिन्दगी क्या है इसके पिछे का idea क्या है हम लोग बार बार idea की चर्चा कर रहे है तो वह यह सीरी से कहते है women are no good अब इनकी कहानी अलग है मैंने आपसे पिछे सब्सक्राइब में कहा था कि कहते हैं कि दुनिया क्यों बनाई मेरे अलावा क्यों बनाया यह कहते हैं कि दुनिया बनाने वाले काहे को दुनिया बनाई ठीक है दुनिया बना दिया अच्छा किया पुरुष बनाई अच्छा किया यह नारी काहे को बनाई इनको इस्त्रियों से प्राब्लम है इनके जीवन में हो सकता है किसी इस्तृ ने कभी वे वफाई की हो दोखा दिया हो इनका अभू अच्छा न रहा हो तो देए-दे इनके दिमाग में एक बात बैठ जाती है कि इस्तृ अच्छी चीज नहीं है दौरती पे इस्तृ नहीं होनी चाहिए ऐसे लोग हैं ये लोग इस्त्रियों के विकास उनके सिक्षा वो लोग भी मिसाजिनिस्ट हैं जो मानते हैं कि इस्त्रिय सिफ घर में रहने के लिए बनी है देहलीज के पार न जाए वगरा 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 ये तमाम जो भून हत्याएं होती हैं बेटियां जो गर्द में मार जाती हैं कौन है लोग मिसाजिनिस्ट हैं इनकी अपनी समस्याएं अपनी सोच है आपने अलिफ लैला की कहानी देखी होगी उसका जो नवाब है उसकी यही स्थिति है उसे इस्तिरियों से घेड़ा है वो हर साथ हर रोजिक नई रड़की को अपने हरम में बुलाता है उसे म नवाब जो था कैसा था मिसाजिनिस्ट था तो यह लोग क्या है कि इनको इस्तिरियों से प्राब्लेम है कहानी क्या है कि साइद इनके जीवन में किसी इस्तिरियों ने इनके साथ कुछ अच्छा न किया हो इनका अनुभाव अच्छा न रहा हो इसलिए इस्तिरियों से घे करने लगे हो है ना अधनिक यूग में इन माडल इंग वर्ड इसका क्या मतलब है मिस्वजिनिस्ट वा है जो इस्तरियों के अधिकारों से उनके सिक्षा से उनके उनके विकास उनके आगे बढ़ने से उसको प्राबलेम है जो चाहता है कि नारी वही मध्यूगिन बनी रहे जो पहले थी बेटी नहीं चाहिए भूण में बेटीयों के हत्या ठीक है यह सारी चीजे कि सोरे सारा करती है मिसवजिनिस्ट की यह सब लुग कौन है मिसवजिनिस्ट है जो इस्तरियों को उनका प्रॉपर राइट उनका सम्मान नहीं देते जिसकी वहादार है उन्हें क् तो मिसाजिनिस्ट कहां से निकला आप समझ गए इसके पीछे का आईडिया भी समझ गए अब आप समझ रहे होंगे हिसर जी अब इसकी हैबिट क्या होगी जी साहब मिसाजिनिस्ट की हैबी होगी मिशाजीनी यह दिखी आपको पता है वाई लगाईए नाउन बनाईए और तो आपस्टिक नाउन बनता है वो आपकी हैबिट आपकी फिलासोफी आपके एकिटिट को दिखाता है तो मिसाजिनी जो मिसाजिनिस्ट होगा उसका विश्वास किसमे होगा उसकी प्राक्टिस क्या कहलाएगी उसकी हैबिट क्या कहलाएगी मिसाजिनी क्लेर है वही दग मिसाजिनिस्टिक क्या बनेगा मिसाजिनिस्टिक आईशी लगा के चर्चा हो चुकी है और दूसरा इसका एजिक्टिब बनेगा दोस्त मिसाजिनिस इसकी चर्चा भी हो चुकी है कि कुछ एजिक्टिब के अंत में OUS लगता है तो क्या बन जाता है एजिक्टिब बन जाता ह नेमस सफिक्स एजिक्टिब के लिए तो मिसाजिनिस्ट को जो आप एजिक्टिब में चेंज करेंगे तो यह मिसाजिनिस्टिक भी होगा, यह मिसाजिनस भी होगा, मिसाजिनिस्टिक, मिसाजिनस यह एजिक्टिब है, यह उसकी है, उसकी फिलासफी है, उसका एटिटिवड है और यह person है so if you are a misogynist you will practice misogynist and your attitude your behavior your opinion will be known as misogynistic attitude या misogynist behavior or misogynistic opinion or misogynist statement कुछ भी adjective के रूप में इसका परूप करेंगे किन के लिए जो इस्त्रियों से घणा करते हैं जो इस्त्रियों के बारे में अच्छा नहीं सोचते हैं modern युग में इसका यह मतलब है पुराय जमाने में लोग इस्त्रियों ठीक है समय बदल रहा है शब्दों को जानेए आज नारिश सक्तिकान की बात होती है तो आप इन शब्दों का प्रियोग अपने लेखों में अपनी बाच्छीत में कर सकते हैं एक्जाम में इसके synonyms one words आएंगे आप वहां समाल लेजिएगा हर जगा काम आने वाले हैं देखी जड़ा जब आप जान गए कि मिसाजनिस्ट का मतलब मानो इस्त्री से घेना ठिक तो फिर दो बातें आपके दिमाग में आ लेंगे एक कि सर अगर किसी इस्त्री को पूरुसों से घेना हो जाए तो एक वहती थोड़े है कुरुसों के Golip理 पूरुसीहिझा करेंगे इस्त्री भी घेना कर सकती है पूरुसे उसे क्या कहेंगे और दूसरी बात आपके मंद में क और आ रही होगी कि सर जो इस्त्री से प्रेम करेगा उसे क्या कहेंगे विद्गर आप सही सोच रहे हैं और आपके दिमाग में बाते आ रही होगी तो इन उसके पहले एक बात और यह जो मिसजिनिस्ट हैं मनें आपसे क्या बताया कि जो मिजयन थ्रॉफ होगा उनके वो समाज में बिध्वन्स फैलाएगा आतंकवाद फैलाएगा दंगे करवाएगा आपसी बैमनेस फैलाएगा यह करेगा जो मिसजिनिस्ट होगा उसका भी समाज पैसर पड़ेगा भई कहा जात अपनी भावनाओं को कहां शेयर करेंगे पूरिशों के साथ साहब एक खत्रा और है जो मिसोजेनिस्ट होगा जरूरी नहीं है मैं नहीं कराओ कि होगा ही लेकिन उसके संभावना बढ़ जाती है ऐसे लोग होमोशेक्सुल्स हो सकते हैं हो सकता है ना मैं संभावना की बात कर आप पूर्शों के नजदिक जाएंगे आप मेल फ्रेंट को पसंद करेंगे वहाँ अपने को सेयर करेंगे इसलिए संभावना हो सकती है कि आप जो है गे हो जाएं इट में भी मैं फिर कह रहा हूं हूंगे ही ज़रूरी नहीं है है ना तो मिसोजिनिस्ट इसका ही सामाजी और मनोवग्यानिक असर में बता रहा हूं तो फिर आप सोचे हों कि सर जी फिर इस्त्री प्रेम क्या है और उससे पहले यह बताईए कि इस्त्री से घेना पुरुस करता है तो किसी को अगर पुरुसों से घेना हो तो उसे क्या कहेंगे तो पहले हम दोग पुरुस घेना को द से घ्रणा है साहब, वो मिजैंड्रिस्ट है, मिजैंड्रिस्ट M-I-S-A-N-D-R-I-S-T मिजैंड्रिस्ट तोर दीजिए, इन सभी शब्दों के पीछे ग्रीक भाशा है, एकदम आख मूत के समझते रहिएगा, ग्रीक भाशा में इस सब्द को आप अच्छे से जान चुके हैं अब, मिजैं मिन्स टू हेट घ्रणा करना, इसमें दूसरा शब्द है एंड्रोस, A-N-D-R-O-S इस सभी शब्द देखिए एंड्रोस, एंड्रोस का मतलब होता है, मेल पुरुष, मेल मेल फीमेल चुना है न, पुरुष पस्ठ हो गया, और इस्ट लगा है साहव, तो इस्ट का मतलब, अब यहाँ पर वहाँ ही हूँ था, तो यहाँ शी हूँ कर दीजिए वह जो, वह जो पुरुषों से घिना करे उसे हम विजैंड्रिस्ट कहेंगे यह देखिए, ध्यान से सब आपके एक्जाम में वन वर्ड में आएंगे, इस नानिम्स में आएंगे वहाँ समाल लीजिएगा, और अब आप समाज में, समाजिक मुद्दों पर बात करें तो, confidence के साथ वर्ट का प्रियोग करें, यह देखो तो फिर इसकी हैबिट मन में चल लहा होगा न, बना दीजिए क्या बन जाएगा वटा, मिजैंड्री और इसका adjective क्या बनेगा मिजैंड्रस और अब इन शब्दों का प्रियोग आप सीख गए हैं, जो ब्यक्ति घिना करेगा, वो परसन मिजैंड्रिस्ट कहलाएगा, कहलाएगी बलकि और उस फिलोसफी में जिस हैबिट को वो फॉलो करेगी, क्या कहलाएगी मिजैंड्री और उसका attitude कैसा होगा, मिजैंड्रस if you are a मिजैंड्रिस्ट you nourish a मिजैंड्रस attitude, मिजैंड्रस opinion and you believe in मिजैंड्री you practice मिजैंड्री वाड़िट तिये देखिए पॉलोस घ्रा स्तरे घ्रा आमने सामने खड़े हो गए अब आपके मन में जरूर चल रहा होगा तेकि यह एंड्रोसा है आगे सारे रूट अच्छा एक और चीज है जो मैं रूट लिखता चलता हूँ न इनको आप प्लीज स्क्रिन सोट लेके नोट्स में सहिजदे चलिएगा क्योंकि यह सारे शब्द आगे और आएंगे तो बार बार अब आपको याद न दिजाना पड़े कि देखो इसका मतलब पूरुस है इसका मतलब साइन्स है तो फिर सारी महत बेकार हो जाएगी आपको घर पे अब एक नोट्स बनाने की ज़रूरत है समालते चलिएगा यह मसकत यह महनत जो की जा रही है हमें दूसरे के काम आए यह बहुत जरूरी है आईए जरा इस्त्री प्रेम के लिए भी शब्द को देख लिया जाए तो आप जब इसके लिए फिर अब इस्त्री प्रेम की बात करेंगे तो इस्त्री प्रेम में आपको जो शब्द आएगा वो होगा मने बताया था ना प्रेम के लिए फिलैन तेरे देखो philogenist P-H-I-L-O-G-Y-N-I-S-T philogenist क्या रगया न? तोड़ दीजे पहला सब्द है P-H-I-L-E-I-N philand means to love दूसरा सब्द है गाईनी गाईनी देखे जिनिस्ट गाईनी आया है न? means उमन और तीसरा सब्द है इस्ट means ही हूँ वह जो वह जो इस्त्रियों से प्रेम करें उसे क्या कहेंगे साब philogenist ध्यान से इस्त्री घ्रना भी हो गई इस्त्री प्रेम भी हो गया और पुरुस घ्रना भी हो गई सारे सब्द आपके सामने आ रहे देखिएगा अब कोई कहें कि भी या जो philogenist होगा उसकी habit क्या होगी तो philogeny simple सी बात है अब आप तो खुद ही विद्वान बन गए बनाईए दनाधन सब और इसका adjective philogenistic यह देखिए philogeny philogenistic philogenist इस तरी प्रेम इस तरी प्रेम की habit इस तरी प्रेम से सम्भंदित attitude इस तर से फिलान और मिजान इन दो शब्दों पर आधारित आप शब्दों को देख रहे हैं ना अच्छा एंड्रोफिलिया एक सब्द आएगा आगे चलके, बहुत सारी चीज़ी एक साथ नहीं बहुत लमबा से सब्द ही अब आपके मन भीए चल रहा होगा इस तर जी तो फिर जो पूरसों से प्रेम करेंगे उसको एंड्रोफाइल कहते हैं एंड्रोफाइल A-N-D-R-O-P-H-I-L-E Andros means male और फाइल बना है फिलाइन्स एफिलाइल मिन्स प्रेम तो एंडरोफाइल एंडरोफिलिया जो इस पुरसों से प्रेम करें उसे एंडरोफाइल कहते हैं ध्यान रखिएगा आगे आएगा अभी तो सुरुवात हुई है बहुत से रूट्स हैं बहुत से शब्द हैं इतनी मोटी है वो किताब इतनी मोटी अभी तो उसके पहले चेप्टर के पहले या दूसे सेसंद में हम लोग हैं लंबी लराई है मैं कोशिश करूँगा कि सब कुछ आपके सामने आपके मुबाइल में आपके लैप्टॉप में आपके कम्प्टर में हो एक बड़ा नेड़े लिया गया है आशा करता हूँ मैं मनजील तक पहुँचूँगा आपका साथ रातो वस सहयोग करिए इन शब्दों को देखिएगा समालिएगा अगले सेसंस में कुछ और यह वर्ट्स आएंगे हाँ आप यह सूचा है हूँ कि सर जी आपने ग्रैमर का भी वादा के था लगातार वकायबार है तो इधर मैंने सूचा कि थोड़ा नई शरिंखला सुरू हूई है नई सीरीज सुरू हूई है आप एक्साइटेड होंगे तो लगातार आपको कम से कम 10-12 सेसंस दे दूँ उसके बाद फिर आराम से बांट लिया जाएगा तीन वीडियो जो मिलेंगे उसमें कुछ ग्रैमर के भी होंगे और इसके तो होंगे ठीक है I hope आप इसको enjoy कर रहे हैं और कर रहे हैं तो हमें महसूस कराईए और लोगों तक फैलाईए आप ही के माध्यम्स में पहुँच पाऊंगा आप ही मेरे प्रचारक हैं आप ही मेरे ताकत हैं और संबल हैं मिलते हैं नेक्स सेशन में थेंक यू